A fluid contained in a cylinder receives 150 kg of mechanical energy by mean of paddle wheel. देखो कह रहा है कि आपका एक सिलेंडर है, ठीक है, और इस सिलेंडर में फ्लूइड फिल हुआ है, ठीक है, इस सिलेंडर में फ्लूइड है, तो इस फ्लूइड जो होता है आपका यहाँ तक फ्लूइड है, और इस फ्लूइड में क्या किया, विद द हेल्प ऑफ जो होता है, विद द हेल्प ऑफ क्या चीज़ के आपको स्टेरर से, with the help of stirrer से इसमें जो होता है क्या किया जा रहा है, आपको मैकेनिकल वर्क जो होता है इसमें प्रोवाइड की जा रही है। कितना वर्क आपको नेगेटिव ऑफ 150 किलो जूल। देखो क्यों नेगेटिव लिखा हूँ, नेगेटिव इसलिए लिखा होगा आपका मैकेनिकल वर्क इसलिए लिखा गया क्योंकि work done on the system हो रहा है, क्योंकि आपका जो पैडल व्हील है, यह पैडल व्हील जो होता है ये सिस्टम में, इस फ्लूइड में वर्क प्रोवाइड कर रहा है, जिसके कारण इसकी काइनेटिक इंक्रीज हो रहा है। उसके बाद देखो वो together with 50 kilo joule in the form of heat, और जो होता है फिफ्टी पचास किलो जूल जो होता है एनर्जी ऑल ट्रांसफर की जा रही है, लेकिन वह हीट के फॉर्म के रूप में। और इसमें क्या किया जा रहा है, जो हीट आपको दिया जा रहा है 50 किलो जूल दिया जा रहा है, और इसको पॉजिटिव इसलिए कंसिडर किया जाए क्योंकि heat given to the system, system को हीट दिया गया, ठीक है, in the form of heat जो होता है at, at, at the same time, at, at the same time a piston in the cylinder, piston, piston in the cylinder, इसमें आपका जो होता है सपोज आपका piston है, ठीक है, piston है, तो कह रहा है piston in the cylinder moves in such a way that the pressure remain constant at 200 kilo pascal, और आपका प्रेशर जो होता है कितना है, 200 kilo, kilo newton per metre square, ठीक है, प्रेशर आपका इतना है। और उसके बाद कह रहा है during the fluid expand from the volume, मान लो कि पहले यहाँ पे वॉल्यूम था आपका वी वन था 2 क्यूबिक मीटर था, देन आपकी वॉल्यूम एक्सपांड हो गई, कितना हो गई आपका यहाँ पे चले, ठीक है, और आपके piston यह है, देन यहाँ पे जो आपकी वॉल्यूम हुई 5 क्यूबिक मीटर, ठीक है, 5 क्यूबिक मीटर। तो कह रहा what is the change in internal energy and in enthalpy, कह रहा देखो एक आपका सिस्टम है, ठीक है, यह सिस्टम जो होता है आपका कौन सा, यह piston सिलेंडर का, piston और सिलेंडर का सिस्टम है, और इसमें फ्लूइड है, आपका क्या है, फ्लूइड है, ठीक है, और इस फ्लूइड में क्या किया जा रहा है कि जो स्टेरर के हेल्प से इसमें वर्क इनपुट की जा रही है। ऑल्सो जो होता है आपको अदर फॉर्म और ऑल्सो एनर्जी इसमें इनपुट की जा रहा है, in the form of heat के रूप में भी इसमें एनर्जी इनपुट की जा रही है।
ठीक है। उसके बाद जो होता है आपका हीट इसमें दी जा रहा है और इसको वर्क, जिसके कारण जो होता है आपका piston जो होता है वह वी वन से वी टू तक मूव किया, ठीक है। वह भी प्रेशर रिमेन कांस्टेंट, यह प्रेशर आपका क्या है कांस्टेंट पे आपका जो होता है इसकी वॉल्यूम एक्सपांड की। तो बोल रहा है कि बताओ जो होता है इसकी change in internal energy also change in enthalpy. देखो कभी भी हम internal energy या enthalpy जो होता है वह पाथ फंक्शन नहीं होता, हमेशा स्टेट फंक्शन होता है। उसका हमेशा जो होता है किसी पार्टिकुलर सिस्टम के लिए नहीं निकालोगे, पार्टिकुलर जो होता है पॉइंट के लिए नहीं, उसका हमेशा जो होता है चेंज इन internal energy मतलब दो पॉइंट के बीच के डिफरेंस को निकालते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम क्या इसमें अप्लाई करते हैं, अकॉर्डिंग टू, देखो according to first law of thermodynamics, ठीक है, according to first law of thermodynamics जो होता है आपका D Q equal to D U plus होता है इसे डेल यू भी कर सकते डी यू प्लस होता है पी इंटू डी भी आपका फ्लो वर्क है, जिसके कारण यह डिस्प्लेसमेंट वर्क है। एक और आपको वर्क हो रहा है क्या, मैकेनिकल वर्क हो रहा है, ठीक है। तो डी क्यू आपका कितना fifty kilo, fifty के kilo joule and D U is equal to जो होता है इसे डेल यू ले लो चेंज इन, ठीक है, डेल यू प्लस होता है पी द आपका जो फ्लो वर्क हो रहा है तो आपका प्रेशर जो होता है प्रेशर इंटू डिस्प्लेसमेंट जो होता है प्रेशर कांस्टेंट है, देन टू हंड्रेड है इंटू जो होता है V two minus V, V two minus V one का है कि फाइनल माइनस इनिशियल होता है, तो आपका V two minus V one plus mechanical work कितना है आपका वन हंड्रेड फिफ्टी है, नेगेटिव वन हंड्रेड फिफ्टी किलो जो देखो फिफ्टी प्लस जो होता है डेल यू प्लस जो होता है टू हंड्रेड इंटू जो होता है वी टू का वैल्यू कितना आपका फाइव है, देखो वी टू का वैल्यू फाइव है और वी वन का टू है, five minus two minus of one fifty है, तो fifty equal to del U plus होता है पाँच, फाइव माइनस टू गया थ्री, और थ्री से टू से मल्टीप्लाई करोगे कितना होगा आपका six hundred minus of one fifty, देखो आपका यह फिफ्टी हो गया और ये आपका कितना हो गया del U plus six hundred, six hundred जो होता है तो आप सिक्स हंड्रेड में से वन फिफ्टी को, वन फिफ्टी को सब्ट्रैक्ट करो कितना होगा आपका होगा फोर फिफ्टी होगा, ठीक है, फोर फिफ्टी होगा। देन आपका देखो तो आप इधर फिफ्टी कर रहे हैं, उसके बाद सीधे प्लस में इधर लाओगे तो क्या हो जाएगा यह नेगेटिव होगा, then del U is equal to negative of four hundred kilo joule आपका जो क्या होगा डेल यू हो गया, मतलब आपका चेंज इन जो होता है change in internal energy, change in internal energy कितना नेगेटिव ऑफ फोर हंड्रेड किलो जूल हो गया, ठीक है। और सेकंड आपका क्या बोल रहा है, सेकंड जो होता है आपका बोल रहा है कि उसकी चेंज इन enthalpy बताओ, और enthalpy इजकल टू होता है यू प्लस पी वी होता है। यह भी चेंज इन internal आपका चेंज इन आपका क्या है enthalpy है चेंज इन internal energy और पी वी आपका फ्लो वर्क। देखो तो एच आपको निकालना है, देन यू कितना अभी आपने निकाला है नेगेटिव ऑफ 400। देखो आपका नेगेटिव ऑफ 400, देन आप यहाँ पे लिख दो कितना नेगेटिव ऑफ जो होता है 400 प्लस पी वी। तो आपका प्रेशर भी निकाला 200 इंटू और ये अपना पी वी, मतलब यह कहाँ से कहाँ तक वॉल्यूम जा रहा है, पी डी वी लिखना है, ठीक है, P D V, P D V लिखना है मतलब पी वी। तो आपका वॉल्यूम कितना आपका तो फाइव माइनस टू, ठीक है। देन आपका नेगेटिव ऑफ 400 प्लस आपका 200, फाइव माइनस टू या थ्री मतलब 600 हो गया। मतलब जो था आपका एस जो था है फोर सिक्स कितना आपका हो गया 200 किलो जूल। मीन्स आपका जो था है ये आपका क्या है चेंज इन जो था है enthalpy, चेंज इन enthalpy जो था है, चेंज इन enthalpy कितना आपका 200 किलो जूल हो गया। प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे देन लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करो। Okay, thank you.